हेलो दोस्तों, मैं सुप्रिया आप सभी को Supriya education hub YouTube channel पे स्वागत करती हूँ। आज के वीडियो में क्या देखेंगे? आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगी आप लोगों को एग्जामिनेशन में कॉपी लिखने के दौरान किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट साबित होने वाला है और अगर आप लोग इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो एग्जामिनेशन में जो भी स्कोर आने वाला था ना, उससे कम से कम पाँच नंबर ज़्यादा ज़रूर आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि आप लोगों को जो एग्जामिनेशन में कॉपी दिया जाएगा ना, वो कितने पेज का होगा, ठीक है। तो आप लोगों को जो एग्जामिनेशन में कॉपी दिया जाएगा वो आप लोगों का बत्तीस पेज का होगा, ठीक है। बत्तीस पेज का, तो बत्तीस पेज में कितने पेज लिखने हैं, तो देखिए अगर आप लोग मैथमेटिक्स ऑनर्स के स्टूडेंट हैं तो आप लोगों को पेज पे ध्यान नहीं देना है, बस जितने भी क्वेश्चन बनाने के लिए बोलते हैं वो आप लोग अच्छे से बनाइएगा, सही सही पूरा स्टेप बाय स्टेप, बस हो गया। पेज आप लोग लास्ट में देख लीजिएगा, जिस पेज तक गए उतना उसमें काउंट कर लीजिएगा कि हाँ इतना पेज तक लिखे हैं, ठीक है। मैथ ऑनर्स वाले स्टूडेंट पेज भरने पे ध्यान नहीं दीजिएगा, ऐसा नहीं किसी कोई भी अपने मन से कुछ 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 करके लिख दिए, ऐसे में आप लोगों को नंबर नहीं आएगा। आप लोगों को अच्छे तरीके से पूरे स्टेप वाइज क्वेश्चन को बनाना होगा तभी मार्क्स आएगा। आलतू फालतू चीज़ उसमें भरने से आप लोगों को मार्क्स नहीं आने वाले हैं, ठीक है। और मैं आप लोगों को बता दूं, जैसे मैथ ऑनर्स की ही बात किया जाए तो आप लोगों को बारह क्वेश्चन आते हैं, जिसमें से छः क्वेश्चन का आंसर करना होता है और हर एक क्वेश्चन में ए बी करके रहता है, ठीक है। मतलब आप लोगों को बोला जाए सही सही तो टोटल चौबीस क्वेश्चन रहते हैं, लेकिन बारह ही उसको हम लोग काउंट करेंगे क्योंकि ए बी करके रहता है ना। और आप लोगों का उसमें से छः क्वेश्चन बनाना रहता है और सबका ए बी करके मानिए बारह क्वेश्चन बनाना रहता है, ठीक है। तो जो बारह क्वेश्चन बनाना होता है ना, तो अगर आप लोगों का एक क्वेश्चन तो दो पेज में आराम से बन जाता है, इसमें तो कोई डाउट नहीं है। कोई थ्योरम है प्रूफ करने वाला तो वो तीन चार तीन पेज तक भी चला जाता है। तो आप मैथ ऑनर्स वाले स्टूडेंट बिल्कुल भी चिंता नहीं कीजिएगा कि उनका पेज भरेगा या नहीं, क्योंकि चौबीस पच्चीस पेज आराम से भर जाता है। और आप लोगों को भी कोई भी ऑनर्स के स्टूडेंट है तो आप लोगों को पच्चीस पेज तक ही भरिएगा, उससे ज़्यादा भरने की कोशिश भी नहीं कीजिएगा, मुश्किल से पच्चीस से छब्बीस पेज भरिएगा, ठीक है। पूरा बत्तीस से बत्तीस पेज भी भरने की कोशिश नहीं करना है और ऐसा नहीं कि आप लोग बारह तेरह पेज में ही रह जाए। तो आप लोग कोशिश, आप लोगों को कितने पेज भरना है, आप लोगों को पच्चीस से छब्बीस पेज भरना है। और भरना है तो इसका ये मतलब नहीं कि सिर्फ कुछ भी लिख के भर देना है, जो क्वेश्चन का आंसर होगा वही लिखिएगा, आलतू फालतू लिखने की कोशिश नहीं कीजिएगा, ठीक है। सबसे पहला बात, आप लोगों को बत्तीस पेज रहेगा, उसमें से कितना पेज भरना है, पच्चीस पेज भरना है। जो भी मैथ ऑनर्स के स्टूडेंट है उनको टेंशन नहीं लेना है पेज भरने के लिए, क्योंकि वो उन लोगों का खुद चौबीस पच्चीस पेज हो ही जाएगा अगर वो सारा का सारा क्वेश्चन बनाते हैं जितना भी अटेम्प्ट करना होता है, ठीक है। और सबसे पहला बात देखिए, अगर आप लोग आर्ट्स सब्जेक्ट से है ना, ठीक है, अगर आर्ट्स है तो उसमें से आप लोगों को दस क्वेश्चन से दस क्वेश्चन में से पाँच क्वेश्चन बनाना रहता है, तो सबसे पहले आप लोगों को टाइम को टाइम का बंटवारा कर लेना होगा। जैसे कि मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करती हूँ, ठीक है, जस्ट वेट। देखिए आप लोगों को कितने क्वेश्चन, आप लोगों को तीन घंटा दिया जाता है, ठीक है। तीन घंटा में कितना होता है, एक सौ अस्सी मिनट, ठीक है, एक सौ अस्सी मिनट हुआ। चलिए आर्ट्स वाले का बात कर लेते हैं पहले। तो आप लोग इसको पाँच क्वेश्चन बनाना रहता है ना, तो इसको फाइव से तीन घंटा में एक सौ अस्सी मिनट, एक घंटा में, हाँ सही है। तो हम लोग फाइव से अगर डिवाइड करेंगे तो देखिए क्या आ जाएगा, पाँच तिहाई पंद्रह और तीन बजा तीन जीरो पाँच छत्तीस, तो लगभग आप लोगों का छत्तीस मिनट। तो एक क्वेश्चन को आप लोगों को इसको छत्तीस नहीं तीस मिनट ही मान लीजिए, या फिर बत्तीस तीस मिनट ही मान लीजिए। तो एक क्वेश्चन को आप लोगों को तीस मिनट से ज़्यादा नहीं देना है, ठीक है। मतलब ये नहीं कि इसे अगर पेज भरना है ना तो ऐसा नहीं कि इसे एक क्वेश्चन को ही हम लोग लिखते चले गए मतलब कि एक घंटा तक, और फिर बाद में हम लोगों को दो घंटा बाकी और उसमें इतना सारा क्वेश्चन लिखना है, जिस वजह से हम लोग पूरा क्वेश्चन ही अटैम्प्ट ना कर पाए। पाँच ही मतलब कि पाँच क्वेश्चन अगर आर्ट्स वाली की बात करें तो पाँच बनाना था, चार ही बना के आ गए, तो फिर आप लोगों का स्कोर इसमें कम जा सकता है। तो इस बात का ध्यान रखना है कि आप लोगों के पास टाइम कितने हैं, और आप लोग अपने घर ही तो ले ही जा सकते हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। तो आप लोग अपना टाइम देखते रहिएगा, अगर तीस मिनट हो जाता है तो फिर उस क्वेश्चन को कंप्लीट कीजिए, वहीं पे वो लास्ट पॉइंट लिखिए जो भी इंपॉर्टेंट है, उसको कंप्लीट करके फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव कर जाइए। ऐसा नहीं कि एक ही क्वेश्चन को आप लोग लिखते रह जाए या फिर दो तीन क्वेश्चन को ही पूरे एग्जाम में तीन घंटा में लिखे और बाकी क्वेश्चन ही छूट जाए। तो क्वेश्चन हम लोगों को कोई भी नहीं छोड़ना है, ठीक है। मतलब कि आप लोगों को सारे के सारे क्वेश्चन बनाना है, ठीक है। तो ये बात जान गए। और एक बात बता देती हूँ, ठीक है, आप लोगों को है ना बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होते हैं, ठीक है, जो कि पहला पेज मतलब जब फर्स्ट क्वेश्चन लिखना स्टार्ट करते हैं तो वो इतना अच्छा हैंड राइटिंग में लिखते हैं बता नहीं सकते, लेकिन जब वो लास्ट पेज पे पहुंचते हैं तो उनका राइटिंग इतना हैंड राइटिंग इतना गंदा हो जाता है और बहुत कटकुट भी हो जाता है। तो आप लोगों को इस बात का भी ध्यान रखना है। तो मैं इसके लिए आप लोगों को एक टिप्स बताने वाली हूँ। देखिए कोई भी ऑनर्स के स्टूडेंट है तो आप लोग को उसमें से दो क्वेश्चन अच्छा वाला सिलेक्ट कर लेना है। अच्छा वाला कहने का मतलब है वो दो क्वेश्चन सिलेक्ट करना है जो क्वेश्चन आप लोगों को बहुत ही अच्छे तरीके से आता है, उसका एक्सप्लेनेशन अच्छे से याद है। तो आप लोगों को एक क्वेश्चन तो फर्स्ट में बना लेना है और दूसरा जो आप लोगों को एकदम अच्छे से आता है उसको लास्ट के लिए बचा के रखिएगा और लास्ट में भी एकदम सुंदर सुंदर से अच्छे से लिखिएगा, क्योंकि जब पहला पेज में सभी अच्छे से लिखते हैं लेकिन अंतिम पेज में अच्छे से नहीं लिखते। और मैं आप लोगों को एक और बात बता दूं, जो कॉपी चेक होता है ना तो उन लोगों के पास उतना टाइम नहीं रहता है कि वो आप लोगों को पूरा लाइन बाय लाइन पढ़ के तीन घंटा तक कॉपी चेक करते रहे। एक कॉपी को चेक करने में दो मिनट बस दिया जाता है, ठीक है। तो इस बात का भी ध्यान रखिएगा कि आप लोगों को अच्छे तरीके से, और हाँ सबसे इम्पोर्टेंट बात है आप लोगों की हैंड राइटिंग बहुत ही अच्छी होनी चाहिए। अगर आप लोगों का हैंड राइटिंग अच्छा नहीं है तो कम से कम कोशिश कीजिएगा कि वहाँ साफ साफ लिखे ताकि पता चल सके कॉपी चेक करने वाले को कि आखिर लिखा क्या है। अगर उनको नहीं समझ में आएगा तो वो ज़्यादा दिमाग को थोड़े जोर डालेंगे किसी ये क्या लिखा हुआ था ऐसे करके सोचेंगे, सीधा कट करेंगे आगे बढ़ेंगे, ठीक है। किसी के पास उतना टाइम नहीं है। तो आप लोग का अगर हैंड राइटिंग अच्छी नहीं है तो कम से कम साफ साफ तो लिखिएगा ना कि हाँ जो भी वर्ड लिखे वो पता चले कि आखिर ये क्या लिखा हुआ है, ठीक है। तो राइटिंग का बात बता दी, बत्तीस पेज रहेगा उसमें पच्चीस से छब्बीस पेज भरना ही भरना है, ठीक है। और आर्ट्स वाले में तो थोड़ा पेज भरने की कोशिश कीजिएगा, लेकिन हाँ पूरा बत्तीस में बत्तीस भी नहीं भरना है, पच्चीस से छब्बीस, और उससे ज़्यादा आप लोगों को भरा भी नहीं पाएगा, ठीक है। चलिए ये सब बातें हम लोग देख लिए। और आप लोगों की हैंड राइटिंग शुरू शुरू के पास मतलब कि कोई हैंड राइटिंग पूरा कॉपी में अच्छा रखिएगा, ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। और आप लोगों को ये सब बातें बता दी, और क्या बताना है, आप लोगों को हाँ किस कलम से लिखना है, ठीक है। इंस्टाग्राम पे एक मैसेज भी आया था कि बताइए कौन सा पेन से लिखना है, तो मैं आप लोगों को बता देती हूँ। देखिए आप लोग जिस पेन से नॉर्मल लिखते हैं ना हमेशा उसी पेन से लिखिएगा। और हाँ अगर मतलब कि नया कलम उस दिन नहीं लीजिएगा तो ज़्यादा बेटर रहेगा। मतलब कि अगर कोई जिस कलम से आप लोग एग्जामिनेशन में लिखना है ना वो एक दो दिन पहले ही ले लीजिए और उसे कम से कम एक पेज कम से कम उसे लिख लीजिए, ताकि वो पेन जो है ना वो फ्री हो जाए, तो उसके बाद आप लोग का हैंड राइटिंग अच्छा बैठेगा। क्योंकि जब शुरू में रहता है तो उतना अच्छा चलता नहीं है, थोड़ा सा अजीब चलता रहता है, फिर थोड़ा सा लिखने के बाद अच्छा चलने लगता है। तो वो सब काम आप लोग खुद से कर सकते हो, वो बताना ज़रूरी नहीं है, ठीक है। और एग्जामिनेशन में क्या क्या, और जो भी मैथमेटिक्स ऑनर्स वाले स्टूडेंट है ना वो न्यूमेरिकल एनालिसिस जो ऑप्शनल लिए होंगे या फिर कॉमर्स वाले स्टूडेंट है तो वो अपना कैलकुलेटर भी ले जा सकते हैं, ठीक है। अलाउ रहता है ले जाना कैलकुलेटर। और, और क्या बात था, कलम का भी बता ही दी, और भी तो कोई डाउट तो नहीं होगा। और मास्क, कोरोना जैसा कि आ गया है तो मास्क भी आप लोगों को ले जाना है और एडमिट कार्ड तो ले ही के जाना है। एडमिट कार्ड कब मिलेगा ये भी बता देते हैं। एडमिट कार्ड आप लोगों को सत्ताईस तारीख से मिलना स्टार्ट हो जाएगा, सत्ताईस अट्ठाईस मिलेगा और उनतीस से तो आप लोगों का एग्जामिनेशन है। बस हो गया, मुझे लगता है कि इतना काफ़ी है, जो भी बताना था मैं आप लोगों को बता दी। अगर अभी लगता है कि कोई टॉपिक छूट गया है जो मैं आप लोगों को नहीं बता पाई हूँ तो आप लोग क्या कीजिएगा, मुझे कमेंट करके पूछ लीजिएगा, ठीक है। अब तो ये भी नहीं बोल सकते कि जिनके जिनके पास गेस पेपर नहीं है पार्ट थ्री का वो गेस पेपर परचेज कर सकते हैं, क्योंकि अब तो आप लोग के पास टाइम भी नहीं है कि परचेज करके भी कैसे पढ़ेंगे। लेकिन जो भी स्टूडेंट फिजिक्स ऑनर्स के हैं ना तो उनको top ten question with solution बना बनाया रेडी है, तो अगर वो चाहिए तो वो आराम से ले सकते हैं, ठीक है। और उसके लिए आप लोगों को क्या करना होगा, इंस्टा पे कांटेक्ट कर लीजिएगा, Supriya education hub insta ID है और टेलीग्राम आईडी है at the rate Supriya education hub zero one, ठीक है। तो आप लोगों के एग्जाम के लिए ऑल द बेस्ट. और हाँ अपना को मतलब कि कलम वगैरह ले जाइएगा, कलम स्केल पेंसिल जो भी ले जाना होता है वो अच्छे तरीके से ले जाइएगा। एडमिट कार्ड नहीं भूलिएगा और कॉपी बस अच्छे तरीके से लिखिएगा। और हाँ टाइम का ख्याल रखिएगा, ये नहीं कि एक ही क्वेश्चन में हम लोग ज़्यादा टाइम दे दिए तो फिर दिक्कत हो जाएगा, ठीक है। आप लोगों को मतलब कि मैं जैसे बताई ना कि जैसे छः क्वेश्चन है तो उन लोगों को आधा घंटा से ज़्यादा एक क्वेश्चन के लिए नहीं देना है, ठीक है। तो बस यही सब बात था। आई होप आप लोगों के एग्जामिनेशन में ये बात ज़रूर हेल्प करेगा, ठीक है। और मतलब कि दो क्वेश्चन अच्छा वाला सिलेक्ट कर लीजिएगा, एक फर्स्ट के लिए और एक लास्ट के लिए, और एकदम साफ साफ बहुत ही अच्छे तरीके से लिखिएगा ताकि कॉपी चेक करने वाला भी खुश हो जाए, ठीक है। तो हम लोग मिलेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye and thanks for watching my video and thanks for coming Supriya education hub. अपने सभी फ्रेंड्स के पास वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और अगर चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइम से मिल सके। चलिए थैंक यू, बाय।